हैं आप लोग? होप अच्छे हैं और तैयारी आप लोगों की अच्छी चल रही है। अभी थोड़े टाइम पहले जो है एक वीडियो के माध्यम से मैं आपसे जो है वो मिली, जुड़ी और मैंने कुछ आप लोगों को तैयारी के टिप्स बताए थे। आप लोगों के संपूर्ण सिलेबस को जो R S M S S B की तरफ से आप लोगों को दिया गया है, उसकी हमने जो है बयालीस दिवसीय रणनीति बनाई थी, अर्थात बयालीस दिवसीय तैयारी कार्यक्रम। हमने इस पे बात की थी कि हम किस तरीके से जो है वो बयालीस दिन में अपने कोर्स को तैयार करें और किस तरीके से हम उसको समाप्त करें और कहाँ से किस लेवल पे हम अपनी प्रिपरेशन को कैरी ऑन करें। इस श्रृंखला में मैंने आपको जो है दो पार्ट बताए थे, यानी कि एक पार्ट में हमारा था जीके का सेक्शन कि हम जीके को कैसे तैयार करें और दूसरे पार्ट में हमारा था library का सेक्शन कि library का सेक्शन हम कैसे तैयार करें। एक कट शॉर्ट हम लेते हैं कि हमने डेट्स क्या डिसाइड की थी। हमने एक से पाँच मार्च को जो है वो जीके का फर्स्ट पार्ट तैयार करने को बोला था। देन फिर छः से बारह मार्च जीके सेकंड, देन तेरह से बीस मार्च जीके थर्ड और इक्कीस से तेईस मार्च जीके फोर्थ, देन चौबीस से इकतीस मार्च जीके फिफ्थ की बात आपसे करी थी। इसी तरीके से library वाले सेक्शन में आते हैं तो एक से सात मार्च हमने यूनिट वन की बात की थी। देन आठ से अठारह मार्च library के यूनिट टू की बात की थी। उसके बाद उन्नीस से बाईस मार्च हमने कहा आपको थर्ड यूनिट इसमें तैयार कर लेना है। फिर तेईस से छब्बीस मार्च फोर्थ यूनिट हमें प्रिपेयर कर लेना था और सत्ताईस से इकतीस मार्च के बीच हमारा फिफ्थ यूनिट क्या होना चाहिए, रेडी हो जाना चाहिए। ये हमने जो है सिलेबस के अकॉर्डिंग एक अपना तैयारी का प्रारूप जो है वो तैयार किया था। मैंने अनाउंस किया, मुझे बहुत खुशी है कि बहुत सारे स्टूडेंट्स इस शेड्यूल को फॉलो कर रहे हैं और इस शेड्यूल के अकॉर्डिंग अपनी प्रिपरेशन कर रहे हैं। अब बात यह आती है कि मैं हमेशा से इस बात का फेवर करती हूँ कि जब भी आप तैयारी करें तो तैयारी में जब तक कि टेस्ट नहीं हो, मुद्दे पे आते हैं। हमारा जो मुद्दा है, जब तक हम तैयारी कर रहे हैं और उस तैयारी को हम चेक नहीं कर पाए, तब तक हमारी तैयारी किसी काम की नहीं होती है। तो हमारी जो तैयारी हमने कर लिया है, उसको चेक करने का, उसको जज करने का सबसे अच्छा जो तरीका है वो क्या होता है, हमारे टेस्ट पेपर्स होते हैं, हमारे क्वेश्चन आंसर्स के सॉल्यूशंस होते हैं जिनको हम लोग सॉल्व करते हैं। तो अब ये हमने जो है ये 10 पार्ट में आपके जो है इसको मैंने डिवाइड कर दिया। पूरे संपूर्ण जो आपका library का सिलेबस है उस संपूर्ण सिलेबस को मैंने 10 पार्ट्स में डिवाइड कर दिया। अब इन 10 पार्ट्स को जो है आप पार्ट वाइज प्रिपरेशन कर रहे हैं, तो प्रिपरेशन के बाद उसको जज करना तो बनता है, ठीक है। जज करना बनता है तो वो जजमेंटल वाला काम जो है वो हम करेंगे, उसको मैं देखूँगी, उसको मैं चेक करूँगी। अगर आप मेहनत कर रहे हैं तैयारी करने में, तो इतने टाइम से जो है मैंने टेस्ट सीरीज अवेलेबल कराए हैं, फ्री कराए हैं। अब जब समय आया है कि आपका एग्जाम हो और आपके रिजल्ट की बारी हो और लास्ट मोमेंट प्रिपरेशन की हम बात करते हैं, तो अभी भी हम बिल्कुल सिस्टमेटिक वे में उसकी प्रिपरेशन को जो है वो कैरी ऑन करेंगे। एक बात थी, मैंने अभी थोड़े टाइम पहले यूट्यूब कम्युनिटी पोस्ट पे जो है एक पोस्ट डाला था और मैंने एक वोटिंग कराई थी। मैं ये देखना चाहती थी कि आप लोग अपनी तैयारी कर रहे हैं तो तैयारी के अंदर आप करंट से कितने रूबरू हैं, अर्थात समसामयिक घटनाओं को लेकर के आप किस तरीके से कंसर्न हैं या किस तरीके से आप उनको देखते हैं। क्वेश्चन बिल्कुल सिंपल था। क्वेश्चन क्या था? सुपोषित माँ, सुपोषित माँ कार्यक्रम हमारे प्रदेश के किस जिले से आरंभ होना है। बहुत ही साधारण क्वेश्चन था। अगर आप डेली न्यूज़पेपर पढ़ते तो शायद जो वोटिंग स्केल है हमारा वो बहुत अच्छा रहता। मैंने इसमें जो है चार ऑप्शन डाले थे। ऑप्शन था हमारा जोधपुर, जयपुर, कोटा और बीकानेर। मैंने ये क्वेश्चन इसलिए डाला था क्योंकि ये समसामयिक घटनाओं से रिलेटेड है। आपके कोर्स के अंदर जो है भूगोल के पेपर में कार्यक्रमों का भी दिया हुआ है, विभिन्न प्रकार की योजनाएँ और विभिन्न प्रकार के कार्यक्रम। तो उन कार्यक्रमों में से हो सकता है ये तत्कालीन बहुत एक ज्वलनशील या बोल सकते हैं कि करंट का मुद्दा है, तो हो सकता है क्वेश्चन यहाँ से बन जाए। मैंने पोलिंग जो कराई थी उस पोलिंग के अंदर अगर मैं बीकानेर की बात करूँ तो 2% लोगों ने, तकरीबन 550 के करीब लोगों ने जो है वो आंसर किया था, जिसमें से मेजॉरिटी हमारी जो है वो जोधपुर कह रही है। मेजॉरिटी हमारी ये कह रही है कि सुपोषित माँ कार्यक्रम जो है वो जोधपुर से प्रारंभ होना है। आप 3 दिन पहले का पेपर उठाइएगा, पेपर को उठाइएगा, राजस्थान पत्रिका को, आप उसको उठा करके देखेंगे तो ये कार्यक्रम हमारे कोटा से आरंभ होना है।
ठीक है, कोटा से आरंभ होना है। इस कार्यक्रम के तहत एक सर्वे कराया गया था। उस सर्वे में जो है तकरीबन पाँच से छह हजार महिलाओं को, ऐसी गर्भवती महिलाओं को लिया गया था जिनको, जिनकी जांच की गई, यानी कि जब से उन्होंने गर्भ धारण किया और जब उन्होंने बच्चे को जो है वो जन्म दिया तब तक के बीच तक का जो है वो सर्वे कराया गया था कि उस सिचुएशंस में कंप्लीटली उस सिचुएशंस में किस तरीके का पोषण उन्होंने लिया और उस पोषण के पश्चात यानी कि जब उन्होंने बच्चे को जन्म दिया तो जन्म के पश्चात माता का स्वास्थ्य क्या रहा, वो सुपोषित रही, कुपोषित रही या वो किसी भी बीमारी की शिकार हुई। तो ऐसे सर्वे को कराने के बाद जो रिजल्ट आया था उसमें ये पाया गया था कि माताएं जो है वो बच्चे को जन्म देने के बाद अनेक बीमारियों की शिकार होती हैं और वो सारे काम, वो सारी बीमारियां कहाँ से आती हैं, उनको प्रॉपर डाइट नहीं मिलता है, इस वजह से आती है। तो कोटा में एक स्थानीय जो है वो एनजीओ है उनके और बाल विकास मंत्रालय भारत सरकार की तरफ से स्मृति ईरानी जी जो है ने, ने जो है इस पे जो है वो बहुत अपनी प्रतिक्रिया व्यक्त की और सरकार और एनजीओ के मदद से एक हजार ऐसी महिलाओं के ऊपर ये कार्यक्रम जो है वो किया जाएगा जो अपने जो है वो इस काल से गुजर, यानी गर्भ धारण से लेकर के वो बच्चे के जन्म तक के काल तक जाएंगी, उनके ऊपर ये सर्वे किया जाएगा और सर्वे करने के बाद जो है जो भी इश्यूज होंगे वो सामने रखा जाएगा। तो ऐसी एक हजार माओं को जो है इस कार्यक्रम के तहत अभी जो कार्यक्रम चलेगा रखा जाएगा और उनकी पूरी निगरानी की जाएगी, उनको अच्छे से पोषण दे करके किया जाएगा और उसके बाद रिजल्ट देखा जाएगा कि रिजल्ट में क्या आता है। तो ये कार्यक्रम था जिसका आंसर कोटा है। तो ऐसे कुछ हल्के फुल्के जो है वो क्वेश्चंस को लेकर के कम्युनिटी पोस्ट पे मैं आती रहूंगी, जिससे जो है वो किसी भी तरीके की क्वेरी अगर होती है तो हम उनको सॉर्ट आउट करते रहें। ऐसा नहीं है कि कम्युनिटी के पोस्ट केवल जो है नजरअंदाज करने के लिए होते हैं, कम्युनिटी कम्युनिटी पोस्ट जो है वो होते ही हैं कि आप आपस में जो है डिस्कशन करके अपने मेजॉरिटी जो है वो उसको दिखा सके। अब इस क्वेश्चन से तो मुझे समझ में आ गया कि आप लोग केवल रटने वाले हैं, केवल रट्टाफिकेशन आपका काम है, करंट इश्यूज से आपका कोई लेना देना नहीं है, क्योंकि जो आंसर था वो आंसर जो है थर्टी परसेंट लोगों ने भी करेक्ट नहीं दिया है। इसका मतलब है आप डेली न्यूज़पेपर नहीं पढ़ते हैं या डेली अपडेट नहीं होते हैं डेली के न्यूज़ से। चलिए इस टॉपिक को हम लोग यहीं पे लीव करते हैं। हमारा जो मेन टॉपिक था कि हमारी तैयारी चल रही है, उस तैयारी के अकॉर्डिंग हम किस तरीके से आगे टेस्ट एंड ऑल करते चलें। तो टेस्ट की मैं बात करती हूँ तो मैं ये जो सीक्वेंस मैंने आपका बनाया है जीके का और library का। और इसके अंदर मैंने क्या-क्या डाले हैं ये आपको प्रीवियस वीडियो में पूरा बता दिया था। यानी कि अगर हम न-, 1 से 5 मार्च की बात करते हैं, जीके का पार्ट 1 अगर हमने बनाया है तो पार्ट 1 के अंदर कौन-कौन से टॉपिक हमने इंक्लूड किए हैं ये हमने आपको उसी समय बता दिए थे। अब आती है तैयारी की और अब आती है बात टेस्ट की। तो टेस्ट भी हम इसी अकॉर्डिंग तैयार करेंगे। अब मैं प्रॉपर शेड्यूल इसका नहीं बना पा रही हूँ, मैं इसलिए नहीं बना पा रही हूँ क्योंकि मैं कमिटेड नहीं रहना चाहती, दिन रात मैं उसी के पीछे नहीं रहना चाहती, बट मैं इन टॉपिक्स के टेस्ट आप लोगों को प्रोवाइड करना चाहती हूँ। अब जो हमारे टेस्ट आएँगे, टोटल आपने देखा 5 इधर यूनिट हमने बनाई है, 5 इधर हमने यूनिट बनाई है, यानी कि टोटल अगर मैं टेस्ट की बात करूं तो टोटल टेस्ट हमारे पास कितने आते हैं, 10 आते हैं। अब इन 10 टेस्ट्स को हम किस तरीके से करेंगे, कहाँ करेंगे, कब करेंगे। जब आप लोगों का 29 दिसंबर को एग्जाम फाइनल हुआ था तो जितने भी लोग यूट्यूब पे मेरे साथ जुड़े हैं, जितने लोग भी एप्लीकेशन पे जुड़े हों, अगर आप लोगों को याद होगा तो मैंने फुल जो है वो, अ, अ, 100 क्वेश्चन आपके यूनिट वाइज और 50 क्वेश्चन उसमें जो है वो जीके के मिला करके मैंने कुछ टेस्ट सीरीज कराई थी। और उन टेस्ट सीरीज में से यानी कि कौन से यूनिट का टेस्ट कब होगा उसकी अनाउंसमेंट मैं कम्युनिटी पोस्ट पे डालती थी, 2 दिन या 3 दिन पहले डाल देती थी कि आने वाले शनिवार को यूनिट 1 का टेस्ट होगा, और आप यूनिट 1 को प्रिपेयर करते थे और प्रिपेयर करके आप सैटरडे को टेस्ट देते थे। देन फिर मैं 4-5 दिन के बाद जो है वो डाल देती थी कि आने वाले शनिवार को यूनिट 2 का टेस्ट होगा, तो आप यूनिट 2 प्रिपेयर कर रहे थे और उस तरीके से दे रहे। सेम चीज हम यही रखेंगे यहाँ पे, मैं कम्युनिटी में पोस्ट डाल दूँगी। जैसे मान लीजिए आपका सबसे पहला पेपर होना है, सबसे फर्स्ट नंबर पे अगर हम चलते हैं तो हमारा पहला पेपर है 1 से 5 मार्च के बीच जीके का, तो मैं कम्युनिटी पे पोस्ट डाल दूँगी कि जीके फर्स्ट पेपर, डेट डाल दूँगी, दिन डाल दूँगी, समय डाल दूँगी, इतने तारीख को होगा, तो आप उसको अटेम्प्ट कर सकते हैं। library में आते हैं, 1 से 7 मार्च को हमारे library का फर्स्ट यूनिट जो है वो मैंने तैयारी के लिए बोला है, यानी कि 7 मार्च तक आपका फर्स्ट यूनिट तैयार हो जाएगा। तो जब भी मैं फर्स्ट यूनिट का टेस्ट डालूँगी उसके कुछ दिन पहले मैं ऐसे डाल दूँगी, library फर्स्ट यूनिट टेस्ट इतनी तारीख को इतने बजे से होगा। तो इस तरीके से करके, चूँकि आपका मुझे पता है 1 से 5 अगर मेरे शेड्यूल को फॉलो कर रहे हैं तो ऑलरेडी जीके की तैयारी आपकी हो चुकी है, अब आपको टेस्ट देना है, तो टेस्ट वाला पार्ट आप मुझ पे छोड़िए। हमेशा से आप लोगों के साथ हूँ, अब भी आप लोगों के साथ रहूँगी। And this is totally free of cost, कोई चार्जेस नहीं है किसी भी तरीके के। आपको अपने आप को गरीब अमीर मेरे को बताने की कोई ज़रूरत नहीं है। आप गरीब हैं तो भी ये पेपर दीजिए, आप अमीर हैं तो भी ये पेपर दीजिए, आप मध्यम वर्गीय हैं तो भी ये पेपर दीजिए।
मेरी, मेरा जो मन है या मेरी जो इच्छा है वो यही है कि आप अपने खुले मन से जाएं और एग्जाम को अच्छी तरीके से दे करके आएं। किसी भी तरीके से आपके मन में ये नहीं रहे कि मेरे पास ये होता तो मैं ये पेपर और अच्छा कर लेता। आपको सुख सुविधाएं भले घर से नहीं मिला, परिवार से नहीं मिला, माहौल से नहीं मिला, लेकिन कम से कम मैंने इतने आपकी सुख सुविधाओं का ध्यान रखा है, मैंने इतने आपके स्टडी मटेरियल पेपर्स पे काम कर लिया है कि अगर आप इनको ही फॉलो करें तो आप पेपर को आराम से ईजी वे में जा करके दे सकते हैं, आपको ये चीजें समझ में आ सकती हैं। तो बस मुझे आपसे ये चीज डिस्कस करना था। होप जो शेड्यूल मैंने बनाया था उस शेड्यूल के अकॉर्डिंग प्रिपरेशन आप लोग कर रहे थे। जो लोग इस शेड्यूल को फॉलो करके प्रिपरेशन कर रहे हैं, ध्यान रखिएगा, क्योंकि हम लोग शेड्यूल के अकॉर्डिंग प्रिपरेशन कर रहे हैं तो हम सिलेबस के किसी भी टॉपिक को ना तो छोड़ रहे हैं और ना ही हम एक्स्ट्रा पढ़ने की कोशिश कर रहे हैं। तो एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से हम पूरे तरीके से सिलेबस के अकॉर्डिंग ही चल रहे हैं। तो जब अकॉर्डिंग चलेंगे तो हमारा जो रिजल्ट आएगा वो भी अकॉर्डिंगली ही आएगा और कहीं से हम कुछ छोड़ नहीं रहे हैं, ज़्यादा पढ़ नहीं रहे हैं, तो टू द पॉइंट है, तो कहीं ना कहीं हम अपने आप को प्रिपेयर कर रहे हैं बहुत अच्छे तरीके से अच्छे लेवल पे टेस्ट को करने के लिए या 12 अप्रैल को फोकस करने के लिए। तो आप शेड्यूल को फोकस, फोकस में अभी तक भी अगर आपने नहीं स्टार्ट किया है शेड्यूल के अकॉर्डिंग तैयारी करना, तो अब से भी आप स्टार्ट कीजिए। शेड्यूल के अकॉर्डिंग आप बहुत अच्छे से जो है वो तैयारी कर सकते हैं, खूब अच्छे से आप अपने पेपर को कर सकते हैं। सो, आगे के लिए तब तक खूब अच्छे से हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए और जबरदस्त रहिए। Bye bye.